Hello Dosto, मैं हूं Abhishek और आज मैं आपको कुछ अमेजिंग ऐप्स के बारे में बताने वाला हूं। ये अमेजिंग ऐप्स आप अपने फ़ोन में फ़ौरन डालना चाहेंगे। सबसे पहले बात करते हैं इस अमेजिंग ऐप के बारे में जिसका नाम है photo lab. Photo lab एक ऐसी ऐप है जो कि आपकी नॉर्मल पोर्ट्रेट फोटोज को कन्वर्ट करती है एआई कार्टून पोर्ट्रेट फोटोज में, यानी कि आपका एक कार्टून इमेज जो है बना देती है। अब आपको सुनने में तो लगेगा कि कार्टून इमेज क्यों ही बनाए अपना, लेकिन एक्चुअली में अगर आप फोटोज देखेंगे जो मैंने बनाई है और जो बाकी और लोगों ने इस ऐप को यूज़ किया है, वो फोटो बहुत ही कमाल की लगती है, क्योंकि ऐसा लगता है किसी ने आपका कोई एक स्केच जो है बनाया है और वो बहुत ही अमेजिंग लगता है। और आज के टाइम पे ये चीज़ पॉसिबल है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस को यूज़ करके। तो ये जो photo lab है ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के एल्गोरिथम यूज़ करके आपकी फोटो ऐप के अंदर अपलोड करने को कहती है। उसके बाद आपको जो है एक एआई कार्टून पोर्ट्रेट बना के देती है। और इस ऐप का इंटरफेस भी बहुत ही क्लीन है, कोई ऐड नहीं है, लेकिन ये ऐप पूरी तरह से फ्री भी नहीं है। लेकिन यहाँ पे एक ट्रिक है, इस ऐप को अगर आप चाहें तो तीन दिन तक फ्री में यूज़ कर सकते हैं। इस ऐप को जब आप इंस्टॉल करते हैं प्ले स्टोर से और जब ऑन करते हैं यानी कि उसे लॉन्च करते हैं, तो उस टाइम पे आपको एक मैसेज आता है जिसके अंदर ये लिखा आता है कि तीन दिन का फ्री ट्रायल आप यूज़ कर सकते हैं। तो तीन दिन तक आप इस ऐप को फ्री में यूज़ कर सकते हैं और उसके बाद ये ऐप आपके कार्ड पे, जो भी आपका एप्पल स्टोर पे या गूगल प्ले स्टोर पे जो आपका क्रेडिट कार्ड लगा हुआ है उस पर बिल करती है मंथली। और मंथली जो बिल है इसका वो भी बहुत ज़्यादा नहीं है, तकरीबन तीन सौ चालीस रुपये मंथ का आपका खर्चा आता है। और अगर आपको वो भी नहीं देना है तो आप तीन दिन इस ऐप को यूज़ करिए और तीन दिन होने से पहले आप इस ऐप को जो है अनइंस्टॉल कर दीजिए। अनइंस्टॉल करने के साथ साथ आप इस ऐप का सब्सक्रिप्शन जो है वो डिसेबल कर दीजिए। चाहे ऐप को आप अनइंस्टॉल भी नहीं करते हैं तो सब्सक्रिप्शन को डिसेबल करना जरूरी है, क्योंकि इस तरह की ऐप जो कि बेसिकली आपको बिल करती है आपके कार्ड पे। तो मैं यहाँ पे ऐप को लॉन्च करके आपको दिखाता हूँ कि क्या करती है ये ऐप। तो इस ऐप का नाम है photo lab और ये चाइनीज़ ऐप नहीं है, ये एक ब्रिटिश ऐप है। और ये ब्रिटिश ऐप होने के साथ साथ अगेन इसका इंटरफेस काफ़ी क्लीन है, कहीं कोई दिक्कत नहीं है। मैं यहाँ पे फ़ोन की स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर रहा हूँ तो कुछ इस तरह का यहाँ पे आपको इंटरफेस मिल जाता है। इस इंटरफेस में आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो आप देख सकते हैं कि लोग जो इस ऐप को यूज़ कर रहे हैं वो अपनी खुद की फ़ोटो जो है यहाँ पे अपलोड कर रहे हैं। तो पूरा all over the world this app is very popular right now. और इसमें कुछ इंडियन फेसेस भी आपको देखने को मिलेंगे। तो लोग अपने फेसेस पे अलग-अलग तरह के इफेक्ट्स जो हैं ये ऐप जो अलाउ करती है वो लगा के आपको यहाँ पे दे रहे हैं। और अगर आपको इसके अंदर अपना एआई कार्टून पोर्ट्रेट बनाना है तो वो मैं आपको बताता हूँ कैसे करते हैं। ऐप को आपको लॉन्च करना है, फिर आपको जाना है न्यू, न्यू करके एआई कार्टून्स करके एक इफेक्ट है, उसके अंदर आपको ये सारे इफेक्ट जो है मिल जाते हैं। इफेक्ट को आपको सिलेक्ट करना है, फिर अपने फ़ोन से वो फोटो सिलेक्ट करनी है। अब आप सोचेंगे कि ये फोटोज़ कहाँ से लाएंगे आप, आप इन फोटोज़ को वापस सोशल मीडिया से डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे मेरे केस में मैंने फेसबुक पे, ट्विटर पे और बाकी Instagram पे जो अपनी पोर्ट्रेट फोटोज़ पहले अपलोड कर रखी हैं अच्छी वाली, उनको मैंने डाउनलोड किया और डाउनलोड करके इस ऐप के थ्रू अलग-अलग तरह के पोर्ट्रेट इफेक्ट्स जो है इस पे लगाए, अलग-अलग तरह के कार्टून इफेक्ट उसमें लगाए और वो सारी फोटोज़ जो है अच्छी आ रही है। हालांकि हमेशा ऐसा नहीं है कि आपको एग्जैक्ट अच्छा रिजल्ट ही मिले जो आपको पसंद आए, क्योंकि अगेन ये एल्गोरिथम पूरा परफेक्ट तो नहीं है, लेकिन काफ़ी अच्छी फोटोज़ आपको मिल जाती हैं। और सोशल मीडिया पर अगर आप वो फोटोज़ लगाएंगे Instagram पे या फिर अपने ट्विटर प्रोफाइल पे, तो सब लोगों को अच्छी लगेंगी। इस तरह की एक फ़ोटो मैंने कल अपने इंस्टा स्टोरी में लगाई थी और बहुत बहुत लोगों को वो बहुत बढ़िया लगी है। मैं आपको बताता हूँ कि आपको कैसे यूज़ करना है। तो आपको कोई भी एक इफेक्ट सिलेक्ट करना है। यहाँ पे इफेक्ट को सिलेक्ट करने के बाद आपको अपनी फ़ोटो जो है उसके लिए सिलेक्ट करनी है। आपका जो नीचे गैलरी है वो खुल जाएगी और उस गैलरी में आपको एक रेगुलर फ़ोटो जो आपको इफेक्ट लगाना है जिस पे उस फोटो को सिलेक्ट कीजिए। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे इस तरह से टैप कर दीजिए। तो आपको कुछ नहीं करना है, कोई इन्फॉर्मेशन नहीं डालनी है और ये जो फोटो प्रोसेस होके वापस आपको आपके फ़ोन में दिख जाएगी। इसके लिए इंटरनेट कनेक्शन रिक्वायर्ड है। तो कुछ इस तरह से आपको एक फ़ोटो मिल जाती है जो कि बहुत ही सही लग रही है और इसको मैं अब अपनी प्रोफाइल पे लगा सकता हूँ कहीं पे भी। इसको मैं ऑफलाइन सेव कर सकता हूँ अपने फ़ोन पे। डाउनलोड का ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है। तो इस तरह से आप इस ऐप को यूज़ कर सकते हैं। एंड अगेन इसे आपकी प्राइवेसी पॉलिसी भी दी गई है, तो आप पूरी तरह से पढ़ सकते हैं कि वो आपकी फ़ोटो जब अपलोड करते हैं अपने सर्वर पे तो उसका क्या करते हैं। अगेन इस वीडियो को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए और लोगों के साथ, ताकि और लोगों को भी ये पता चले इन अमेजिंग ऐप्स के बारे में। और कोई भी क्वेरी क्वेश्चन हैं तो वो नीचे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए। और अगर पूछना चाहते हैं, कुछ पर्सनल बात करना चाहते हैं तो Instagram पे आ जाइए। अगर आपको पब्लिक में कुछ पूछना है, टेक क्वेश्चन, उसका फटाफट रिप्लाई चाहिए तो मुझे आपको ट्विटर पे आके फॉलो करना होगा और ट्विटर पे आप अपना जवाब, सवाल जो है पूछ सकते हैं और मैं आपको वहाँ पे बता दूंगा। बहुत बहुत शुक्रिया। जय हिंद, वंदे मातरम।